मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी एजुकेटर पूर्णिमा और हम करेंगे worksheet number thirty six. Subject आपका विज्ञान है, कक्षा आपकी छठी है और ये वर्कशीट है चौबीस फरवरी की। प्रकाश, छाया एवं परावर्तन, ये हम रिवीजन कर रहे हैं। तो देखो, दीप्त पिंड क्या होता है? जो वस्तुएं सूर्य की तरह स्वयं का प्रकाश उत्सर्जित करती हैं उन्हें दीप्त पिंड कहते हैं, यानी कि जिनके पास अपना प्रकाश होता है, ठीक है, स्वयं का प्रकाश जिन वस्तुओं के पास होता है उनको दीप्त पिंड कहते हैं। जैसे सूर्य है, टॉर्च है, मोमबत्ती है, ठीक है ना, ये अपने ही प्रकाश से जलते हैं। तो ये क्या हो गए हमारे दीप्त पिंड हो गए। ओके, अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन इसी के साथ आंसर करेंगे। निम्नलिखित पदार्थों में से दीप्त व अदीप्त पदार्थों को अलग करें। तो दीप्त कौन कौन से हो गए हमारे? तो दीप्त में देखिए, दीप्त में हमारा क्या आ जाएगा? सूर्य आ जाएगा, बल्ब आ जाएगा और मोमबत्ती आ जाएगा। ये तो हमारे दीप्त में हो गए तीनों, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमारा ये है, कलम है, किताब है और कुर्सी है, ठीक है, ये हमारा किस में आ जाएगा? अदीप्त में आ जाएगा। तो ये इस तरीके से लिख लेंगे या फिर ऐसे तरीके से। अदीप्त में हमारा क्या आ जाएगा? कुर्सी, कलम, किताब। दीप्त में हमारा कौन सा आ जाएगा? सूर्य, मोमबत्ती और बल्ब, ठीक है। ऐसे आंसर नंबर, उत्तर नंबर एक आप कर लेंगे। अब चलते हैं हम अगले पे। अगला थोड़ा सा पढ़ेंगे पहले। पारदर्शी पदार्थ कौन से होते हैं? पारदर वह पदार्थ जो प्रकाश को अपने अंदर से जाने देते हैं। जैसे आप एक कांच लीजिए तो प्रकाश यहाँ से गुजर जाएगा इसमें से, यानी कि एक लाइट है, लाइट बाहर आकर गिरेगी। पाराभाषी पदार्थ जो ऐसे होते हैं जो पूरी तरह से अपने अंदर से प्रकाश को नहीं जाने देते, ठीक है, बिल्कुल प्रकाश को नहीं जाने देंगे। पारदर्शी यानी कि जिनमें से आर पार दिखता है, ये कह सकते हैं। पानी में से आर पार दिखता है, कांच में से आर पार दिखता है। आप मान लो अपनी जो बाल्टी है, आपने बकेट भर रखी है, तो बकेट में से अगर आप देखेंगे, यहाँ पे आपने एक सिक्का डाला हुआ है, तो आप ऊपर से देख सकते हैं कि क्या है नीचे। या फिर सुबह सुबह नहाने जाते हैं तो डब्बा लटक रहा होता है, तो आप देख के आएंगे बाल्टी में ही है ना डब्बा, तो वो दिखता है आपको पूरा, ठीक है। तो पारदर्शी क्या हो गया? जिसमें से आर पार दिखता है। पाराभासी पदार्थ कौन कौन से हो गए? जो पदार्थ प्रकाश को पूरी तरह से अपने अंदर से नहीं जाने देते, जैसे चिकना कागज हो गया, ठीक है, तो चिकना कागज नहीं जाने देता है, मतलब आधा जाने देता है, आधा रहने देता है। अपारदर्शी ऐसे कोई जो बिल्कुल ही नहीं जाने देता है, ठीक है, बिल्कुल जैसे दीवार हो गई, दीवार में से अगर मान लो एक दीवार है और आपने दूसरे रूम में अपने रूम की लाइट बंद कर दी है, ठीक है ना, आपने ये वाला रूम है और ये वाला रूम है, तो ये वाले रूम में क्या है, लाइट बंद है, तो यहाँ पे अंधेरा रहेगा क्योंकि दीवार से क्रॉस होकर नहीं जा सकता है। तो ऐसे पदार्थों को दीवार हमारे एक ऐसा पदार्थ होगी अपारदर्शी। कागज, चिकना कागज हमारा पारभासी पदार्थ हो गया। तो स्टूडेंट आपको करना क्या है, पारदर्शी, ठीक है, पारदर्शी पदार्थ और पाराभासी पदार्थ में अंतर बताइए। तो यहाँ पे लिखेंगे, पारदर्शी पदार्थ वह पदार्थ होते हैं जो अपने अंदर से प्रकाश को आने देते हैं, जिसका उदाहरण है पानी और कांच। पाराभाषी पदार्थ कौन से होते हैं? ऐसे पदार्थ जो पूरी तरह से अपने अंदर नहीं जाने देते, लेकिन जाने देते हैं थोड़ा सा। तो एक एक उदाहरण यहाँ पे लिख देंगे, चिकना कागज़ यहाँ पे हो गया। तो ये हो गया हमारा आंसर नंबर टू, पूरा नंबर लिख देंगे, उत्तर नंबर दो हो गया हमारा ये पूरा, ठीक है, ये आपको लिख देना है। तो चलिए अब चलते हैं यहाँ पे प्रश्न नंबर दो हमारा हो गया है, आगे चलते हैं। अब छाया क्या होती है? जब जो प्रकाश की किरणें हैं, ठीक है, उसके सामने कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाए, कौन आ जाए? उसके सामने अपारदर्शी द्वारा रोक लिया जाए तो एक गहरा, गहरा काला धब्बा बनता है जिसको छाया कहते हैं। तो अगर देखें तो एक तो हमें प्रकाश की किरणें चाहिए होती हैं और दूसरी हमें अपारदर्शी वस्तु चाहिए होती है जो उसको रोक लेगी, ठीक है। क्या आप अपनी छाया किसी अंधेरे कमरे में देख सकते हैं? नहीं, क्योंकि परछाई होने के लिए भी नहीं। क्या आप छाया को देख पाते हैं जब कमरे में प्रकाश तो हो पर कोई अपारदर्शी वस्तु हो? नहीं। दोनों चीज़ें होनी ज़रूरी हैं। क्या क्या? अपारदर्शी पदार्थ, अपारदर्शी पदार्थ, ठीक है, और दूसरा क्या क्या होना चाहिए? दूसरा क्या बताया? क्या क्या होना चाहिए? प्रकाश को रोकने, प्रकाश भी चाहिए ना, प्रकाश रोकेगा तभी तो बनेगी ना, तो प्रकाश भी होना चाहिए। तो उसको रोकने के लिए अपारदर्शी पदार्थ होना चाहिए। तो इन इन चीज़ों की हमें छाया देखने के लिए आवश्यकता पड़ती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई होगी और कोई डाउट नहीं होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो बच्चा कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड uh, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, have a nice day, may God bless you.